नमस्कार, मैं हूं संजय स्वदेश। जैसा कि आप लोग जान रहे होंगे कि अभी हम लोग जो है हथुआ नगर पंचायत के अध्यक्ष पद के लिए पूरी तरह से मेहनत कर रहे हैं, लोगों के बीच में जा रहे हैं। हमारी पत्नी सुनीता शाह जो बी कॉम एम कॉम है नागपुर यूनिवर्सिटी से, वो प्रत्याशी है और हम लोग उनके साथ जो है काम कर रहे हैं। और हम लोग इस मुद्दा को उठाए कि भाई हथुआ में एक योग्य आदमी का चयन हो और एक ऐसी योग्यता जो सबको समान नज़र से देखे और जात पात धर्म से ऊपर उठ करके एक संतुलित तरीके से जो जनता के हित में है वही सब काम हो। तो इसको लेकर के हम लोगों ने जनता से बीच जा जा के संवाद किया, पैदल पद यात्रा हम लोगों ने किया, एक एक घर पर गए, कुछ घर छूट गया हो तो वो कह नहीं सकते, लेकिन उनके लिए भी हम लोग ये कहेंगे कि मीडिया के माध्यम से पहुंच रहे हैं उनके घरों तक में। और पदयात्रा करके हम लोगों ने अपनी बात रखी और उनकी बातें सुनी और जो समस्याएं हैं उसको लेकर के हमने चिन्हित किया कि किस वार्ड में क्या समस्या है, कैसे क्या है, उसका सारा चीज़ ब्लूप्रिंट तैयार करके हम लोग चाहते हैं कि हथुआ का एक बेहतर और सुंदर विकास हो। सब लोग विकास की बात कर रहा है, सब लोग निमन निमन बतिया होता, चिकन चिकन बतिया होता, तो हमनियों को भी तो ऐसे ही बतिया रहे हैं ना, हम लोग भी वैसे ही बात कर रहे हैं। तो भाई स्वाभाविक है कि सब लोग ऐसे ही बात करेगा, सब लोग हाथ जोड़ करके आएगा क्योंकि चुनाव है। और एक बात और आपको हम लोग बता दें कि इसमें हमने आग्रह किया सब लोगों से कि आप इस बात को परखिए कि जो आदमी मीठा बोल रहा है और हम भी मीठे बोल रहे हैं तो उनका करेक्टर क्या है, काम का क्या करेक्टर होगा, और वो करेक्टर के का, के आधार पर आप तय कीजिए, बात का बात मिलाइए कि वो बात जो बोल रहा है उसका आँखें आंखें क्या बोल रही है, उसके आधार पर ये तय करिए कि आदमी में करने का काबिलियत है कि नहीं है, या केवल उनके नज़र में हथुआ के नज़र हथुआ पर उनकी गिद्ध दृष्टि पड़ी हुई है कि भाई ये हथुआ में नवगठित नगर पंचायत है तो ढेर सारा फंड आएगा और उसको लूटेंगे खसोटेंगे। ऐसा कई प्रत्याशियों के मन में ऐसी लालसा है। हम लोग की सोच है कि हथुआ नवगठित नगर पंचायत है तो इसके विकास का बुनियाद इतना मजबूत किया जाए कि आने वाले समय में जो कोई भी आए तो वो बेहतर तरीके से उस विकास को आगे बढ़ाए। सबसे पहली बात कि विकास क्या है। जो लोग कह रहे हैं कि विकास की गंगा बहा देंगे, उनसे आप पूछिए विकास की परिभाषा क्या है। जहाँ तक मैं समझता हूँ कि जो आधारभूत संरचना है, जिसे अंग्रेजी में एक वर्ड है इंफ्रास्ट्रक्चर, आप लोग भी बहुत लोग जानते हैं कि नब्बे के दशक में ये शब्द बहुत चलन में आया था। उस समय हमारे देश में इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर के ढेर सारे काम हुआ, उदारीकरण का जो दौर चला, तो उस समय से देश तेज़ी से विकास करना शुरू किया। और ये विकास का ये पहिया आधारभूत ढांचा जो होता है, जिसमें बिजली, पानी, सड़क और परिवहन, ये चार चीज़ जब तक दुरुस्त नहीं होगा विकास नहीं हो सकता है। तो बिजली, पानी, सड़क और परिवहन, तो ये चार बुनियादी चीज़ जो है, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत की चीज़ थी, वो लेकर के हम लोगों ने देखा, समझा कि कैसे विकास हो रहा है। और जिन शहरों में ये चीज़ें क्लियर हो चुकी है वहाँ पे उसके आगे का विकास हो रहा है।
हमारे यहाँ पे ये बहुत ही बुनियादी चीज़ें जो है अभी चल रही है और समस्याएं बनी हुई है और उसी को लेकर के मुद्दा बन रहा है। बहुत ही दुखद स्थिति है ये। कभी कभी हम सोचते हैं तो बहुत दुख होता है कि भाई आज़ादी के पचहत्तर साल साल हो चुके हैं और अभी भी हम लोग ये इसी मुद्दे पे अटके हुए हैं, इसी मुद्दे पे अटके हुए बिजली, सड़क, पानी और नल जल, जबकि विकास के लिए चीज़ें ज़रूरी तत्व है, ये आधार है, हमें इसके ऊपर तक जाना चाहिए था। लेकिन ऐसा पूर्व के प्रतिनिधियों ने चाहे जिस कारण से भी नहीं किया, कुछ प्रतिनिधियों ने अच्छा काम किया है या कई प्रतिनिधि करना चाहते थे लेकिन वो बेहतर नहीं कर पाए। वो इसलिए नहीं कर पाए कि उनके पास विजन नहीं था। आप जानते होंगे कि जिस रॉकेट में जितना फ्यूल भरा जाएगा वो उतना ही ऊपर उठेगा ना, फ्यूल ख़त्म। तो वो जो करना चाह रहे थे पुराने प्रतिनिधि या नहीं करना चाह रहे थे, वो अपना बेस्ट दे चुके हैं, उन्होंने अपना बेस्ट दे दिया है। हम जनता से बार बार ये अपील कर रहे हैं कि हमें अपना बेस्ट देने का मौका दीजिए, क्योंकि हम चाह रहे हैं कि हम हथुआ में अपना बेस्ट दे दें। जो स्किल हम बाहर से सीख करके आए, देश के दूसरे अखबारों में काम किया, देश के दूसरे शहरों में काम किया, कई जगहों पे आवागमन हुआ, लाइव हो रहा है, कई जगहों से आए जाए सीखे, जो स्किल डेवलप हुआ उसके आधार पर हम लोग ये काम करना चाहते हैं। तो ये निश्चित रूप से हथुआ में बेहतर काम हम लोग करके दिखा सकते हैं। आप निकालिए ना, जल्दी निकालिए, आप निकालिए, पहले निकालिए, पॉज कर ले,
चालू तो करो निकालना है तो निकालिए। हाँ ठीक ठीक है ठीक है।
पॉज नहीं किया। तो वो स्किल का उपयोग हम हथुआ में करें। ये दरअसल हमारे मन में जिस तरह से हमारे मन मस्तिष्क और व्यक्तित्व का विकास हुआ, उसके नेचर में ही है, हमारे करेक्टर में ऐसा है कि हम पे बैक टू सोसाइटी के लिए काम करें। मतलब जिस समाज में हम पल बढ़ के बढ़े हुए हैं, हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम उनके लिए काम करें। तो ये बहुत ही ज़रूरी है। और समाज जो है जब तक पे बैक टू सोसाइटी वाले लोग, जो सोच रखने वाले लोग हैं, उनका सम्मान नहीं करेगा, समाज का उत्थान नहीं हो सकता है। देखिए, हमें बाकी दूसरे लोगों के बारे में कुछ तो कहना नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ें मोटे मोटे तौर पे हम बताना चाहते हैं। बहुत सारे कैंडिडेट प्रत्याशी हैं, अब तो क्लियर है कि कौन कौन लोग रेस में है, कहाँ कहाँ तक है, आप लोग जज कर ही चुके होंगे। तो एक एक आध प्रत्याशी ऐसे भी हैं जो दूसरे क्षेत्र से आके लड़ रहे हैं। एक प्रत्याशी ऐसे हैं कि उनके इर्द गिर्द जो है, जो लोग चुनाव लड़ रहे हैं, वो एक दूस, एक दूसरे बाहरी आदमी लोग के एजेंट के रूप में काम कर रहे हैं। और इन लोगों का मकसद क्या है, ये बहुत ज़्यादा समझने की ज़रूरत है। एक प्रत्याशी हैं जो अपने किसी रिलेटिव को खड़ा करके रखे हैं और वो दूसरे क्षेत्र में भी जनप्रतिनिधि हैं। हम ये सवाल करना चाहते हैं और जनता से ही पूछना चाहते हैं कि भाई हथुआ में आप ढेर सारा काम करना चाह रहे हैं, आप बताइए कि जहाँ पे आप प्रतिनिधि रहे हैं तीन बार से चार बार से, वहाँ पे आपने क्या काम किया है। दस काम की लिस्ट लाइए और उसके आधार पे बताइए कि हमने उतना काम किया और वैसा ही हथुआ को करेंगे। लेकिन ये बता नहीं पाएंगे क्योंकि उन्होंने कुछ किया ही नहीं है।
कुछ किए होते तब तो बताते ना। और दूसरे प्रत्याशी जो पूरा धन का फ्लो बहाव में करके जो आम आदमी जो चुनाव लड़ रहा है, आम आदमी के मुद्दे पे बात कर रहा है, उसे ढकेलने की कोशिश कर रहे हैं, तरह तरह के षड्यंत्र कर रहे हैं, झूठी शिकायत कर रहे हैं, धमकी दिलवा रहे हैं हमारे लोगों को। ऐसे लोगों को सबक तो हम लोग सिखाएंगे, जनता हम लोग के साथ आ चुकी है। ये लोग किए क्या हैं? आप देखेंगे कि हथुआ में एक शौचालय की प्रमुख समस्याएं हैं। जो लोग इनके साथ जुड़े हुए हैं, आप गौर कीजिएगा इस बात को, जो लोग ये जुड़े हुए हैं, ये लोग ये लोग जो है चाहते तो हथुआ में एक बढ़िया शौचालय पहले ही बन जाता, लेकिन इन लोगों ने ऐसा नहीं किया। केसरबाग साइड में अपने लिए जगह जमीन लिया, आप पुराने स्टेट बैंक के साइड में जगह ले लिया, अपने लिए जगह ले लिया, लेकिन हथुआ के हित में एक छोटा सा कोना बना करके बाथरूम नहीं बना सकते थे, टॉयलेट नहीं बना सकते थे। अगर इनकी नीयत होती ना तो ऐसा कर लेते। आप हमने देखा होगा पहले से हमने कई हथुआ के मुद्दे पे लगातार वीडियो बना करके लोगों को बताने के काम किया कि हम ये करना चाहते हैं, वो करना चाहते हैं, और बड़ी मुखरता से आवाज़ उठाया कहाँ कहाँ कैसे किस तरह से शोषण हो रहा है। तो उसके लिए हमें जो लड़ाई लड़नी पड़ी वो लड़ाई तो हमारे नेचर में है, संघर्ष करना ही करना है। लेकिन हम आपको एक बात बताना चाहते हैं कि हम चाहते हैं कि जब हमारे पीछे जनबल साथ में खड़ा रहेगा तो हम और बेहतर तरीके से काम कर सकते हैं। हम मूल रूप से इसीलिए ही यहाँ पर अपना पूरा जो है सब काम धाम छोड़ करके आ गए हैं। कुछ लोग झूठी अफवाहें फैला रहे हैं कि यहाँ पे नहीं रहता है, बाहर चला जाता है, जबकि हकीकत यह है कि पाँच साल से हम यहीं रह रहे हैं और अपना बिजनेस खड़ा कर लिए हैं और कई सारे लोगों का हमने कुछ काम किया है। हम वो बताना नहीं चाहते हैं क्योंकि हमारा कहना है कि नेकी कर दरिया में डाल। हम ये नहीं चाहते हैं दूसरे तरह के कि गरीब आदमी को मदद कर दी जाए और उसका ढोल पूरे बाईस गाँव में फैलाए। ऐसा काम हमको नहीं करना है। हर आदमी है अपने अपने हिसाब से लोगों को, गरीबों की मदद करता है। हमें सिखाया गया है कि भैया नेकी करो दरिया में डालो, तो हमें वो काम नहीं करना है कि चुनाव आया है और सेवा किया और उसका ढोल बजाते रहो पूरे गांव में। तो ऐसे लोगों को सबक सिखाना बहुत ज़रूरी है। आप देखिए कि ऐसे ऐसे लोग खड़े हैं जिनके इर्द गिर्द कौन लोग हैं, ये क्या करना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि वोटों का पोलराइजेशन हो, ध्रुवीकरण हो, और ये ध्रुवीकरण कर कर ये लोगों को भरमा करके ये चुनाव निकाल ले, जो ऐसा होने वाला नहीं है। हम लोगों ने पूरी मेहनत करके लोगों के दरवाजे दरवाजे को नोक किया और ये बताया कि आप इन सब चीज़ों से बचिए, योग्य उम्मीदवार को आप मैदान में उतारा गया है, आप उनको चुनिए, ताकि पाँच साल आपको ये कहने की ज़रूरत ना पड़े कि भैया योग्य आदमी तो मिला नहीं, कैसे मिलेगा। हर चुनाव में योग्य आदमी खड़ा रहता है लेकिन वो कमज़ोर पड़ जाता है। हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि हमारी योग्यता को परख करके ये जनसुराज की टीम ने हमें सपोर्ट किया। अब ये कुछ लोगों को ये खटक रहा है, भाई किस बात के लिए खटक रहा है? कोई अच्छा काम कर रहा है और उसके पीछे कोई अपनी ताकत लगा रहा है इसलिए कि चलो तुम अच्छा काम करो करो हम लोग तुम्हारे साथ हैं। इससे बड़ी बात क्या हो सकती है? ये हथुआ के लिए कितनी गौरव की बात है कि हथुआ के एक लड़के को ये लोग सपोर्ट कर रहे हैं। आप सोचिए जरा, अब इसमें क्या है कि अगर आप हमारा हाथ नहीं थामेंगे तो कौन थामेगा। हमारा आग्रह है कि आप इन सब चीज़ों को समझिए, जाति पाति भेदभाव से ऊपर उठ करके और झूठे हवाओं के झांसे में ना आकर के अच्छा उम्मीदवार को जिताइए। हम पहले से कहते आए हैं कि उम्मीदवार की योग्यता देखिए, अगर उम्मीदवार हमसे बेहतर, हमारे कैंडिडेट से बेहतर कोई है तो उसको चुनिए, उनसे बेहतर कोई है तो दीजिए। हमने पहले दिन कहा कि कोई जो भी उम्मीदवार, महिला उम्मीदवार हैं, आए और एक ओपनली एप्लीकेशन लिख करके दिखाए, हम लोग अपना वो नॉमिनेशन वापस हम लोग ले लेंगे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। आज भी हम कह रहे हैं कि आप इसको परखिए, अगर नहीं परखेंगे तो बहुत मुश्किल होगा। एक और महत्वपूर्ण बात बताना चाह रहे हैं कि सरकार ने नियम लगाया है कि अब जो है सरकारी जो विभाग के काम होंगे उसके जो बैठकों में जो हिस्सा लेने का काम जो करेगी वो महिला प्रतिनिधि, महिला अपना प्रतिनिधि नहीं चुन सकती, क्योंकि सीट महिला आरक्षित सीट है। तो ऐसी महिला अपने पति को, अपने घर के दूसरे लोगों को सरकारी ऑफिस में बैठकों में भाग नहीं ले सकते हैं, उसको खुद जाना पड़ेगा। आप सोचिए कि अचानक किसी मुद्दे पे चर्चा हुई, उसको सिखा पढ़ा दिया कि तुम ये मुद्दा उठाना, और अधिकारी ने कहा, चाहे डीएम साहब ने कहा कि ठीक है आप इसको तुरंत लिख के दीजिए, अभी कभी समस्या का समाधान करते हैं, तो उसको तो लिखने ही नहीं आएगा, फिर कैसे समस्या का समाधान होगा। डीएम साहब के पास एक काम थोड़े है, बहुत सारा काम है। तो इसलिए भी ये ज़रूरी है, विकास का आधारभूत ढांचा विकसित करना है हथुआ में, इसके लिए ज़रूरी है। हम लोग विकास के आधारभूत ढांचे ये तो काम करेंगे करेंगे, लेकिन उससे ऊपर हट करके हम लोगों ने कामों का एक तरीका अपनाया है, एक मॉड्यूल बनाया है, जिससे हथुआ का सुंदर और संतुलित विकास होगा। एक आपको बता दें कि हम लोगों ने कोई घोषणा पत्र जारी नहीं किया है, लेकिन हम लोगों ने गारंटी कार्ड जरूर जारी किया है, पूरे शिद्दत के साथ जारी किया है कि हम हम जो कह रहे हैं वो काम करेंगे, इसकी गारंटी है। इसके लिए हमारी कैंडिडेट सुनिता साह ने एक जो है एक गारंटी कार्ड तैयार किया है और उसने खुद ही अपने सूझबूझ से पढ़ लिख करके तैयार किया है और यहाँ साइन किया है, इसको जारी किया है। बहुत मैक्सिमम लोगों के घर तक पहुँचा लिए हैं। बहुत सारे लोग होंगे, संभवतः हो सकता है उनके घर तक नहीं पहुँचा हो, फिर भी वो इंटरनेट के माध्यम से देखें। हमारी कोशिश है कि सब तक पहुँच जाए, और नहीं पहुँचा हो तो हम पढ़ के सुना देते हैं कि हम लोग का जो पहला चीज़ था कि हथुआ को धन और बाहुबल से मुक्त कराकर आदर्श नगर पंचायत बनाना। हथुआ को धन और बाहुबल से मुक्त कराना इसलिए जरूरी है कि हथुआ पहले से शोषित होते रहा है। हथुआ बाजार है, यहाँ देखेंगे कि बाहुबली आते हैं और क्या करते हैं, धन के प्रभाव इतना तेज़ी से करते हैं कि धन के कारण इतने घमंडी लोग हैं कि चाहते हैं कि सड़क पर चलने वाला आदमी, एक लड़का ईमानदारी से चुनाव लड़ रहा है, सादगी से चुनाव लड़ रहा है, तो उसको ये दबा दें। किस लिए दबा दे भाई? लोकतंत्र ने हक दिया है, संविधान ने हक दिया है चुनाव लड़ने के लिए, और आप चाहते हैं कि पैसे पे हम दबा दें, पैसे पे कुचल दें। जनता ऐसे होने नहीं देगी। जनता को बुर्बक आप लोग समझ रहे हैं।
इसके साथ ही हम लोग रखा है कि महिला सशक्तिकरण और रोजगार को बढ़ावा देने के लिए गृह उद्योग की व्यवस्था करना। हम लोग शुरू वन से शुरू से ही कहते आ रहे हैं, हम लोग चाह रहे हैं कि घर की महिला को घर के अंदर रोजगार मिले, जो महिलाएं काम करना चाहती है। ये आर्थिक क्रांति होगी हथुआ में छोटे लेवल की है, कोई बहुत आश्चर्य की बात नहीं है कि आप सोचिए घर की महिलाएं जो घर में बैठी है खाली काम करना चाहती है, उनके हाथ में पर डे पचास सौ दो सौ चार सौ पाँच सौ रुपये आए तो कितनी बड़ी क्रांति होगी। आप इमेजिन कीजिए। ये काम करने का मॉड्यूल हम लोगों ने बनाया हुआ है। आने वाले अगर चुनाव हम लोग जीत जाते हैं तो सौ दिन के अंदर कम से कम ढाई सौ से पाँच सौ महिला को तत्काल रोजगार की व्यवस्था हम लोग करेंगे। इसके अलावा छात्र छात्राओं के लिए डिजिटल लाइब्रेरी, करियर काउंसलिंग और छात्रवृत्ति से जोड़ना। हम लोग का इच्छा है कि हम लोग एक डिजिटल लाइब्रेरी बना के दें जिससे बच्चे आए और वहाँ पढ़े, अच्छा इन्वायरमेंट मिले। हमारे यहाँ अधिकतर मध्यम वर्ग के लोग रहते हैं, लोअर मिडिल क्लास के लोग रहते हैं, उनके घर में बहुत अलग से कमरे नहीं हैं जहाँ पे बच्चे अलग से इंडिपेंडेंट रह के पढ़ाई कर सकें। तो इस वजह से हम लोग चाह रहे हैं कि डिजिटल लाइब्रेरी बनाएं जहाँ इन्वायरमेंट रहे पढ़ाई का फुल्ली और वहाँ आके पढ़ सकें। इसके अलावा कई छात्र जो छात्रवृत्ति से वंचित रह जाते हैं, ढेर सारी छात्रवृत्तियाँ जो गरीब छात्र हैं, टैलेंटेड हैं, उनको ज़रूरत है थोड़ी सी मदद की, लेकिन उनको जानकारी के अभाव में वो नहीं ले पाते हैं उसका फ़ायदा। तो वो सब काम हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट करना चाहते हैं। इसके साथ ही हम लोगों ने इसमें लिखा हुआ है इसी पॉइंट में कि हम लोग चाह रहे हैं कि उनका करियर काउंसलिंग करें। कई बार लड़के भ्रम में आकर के जो अपनी रुचि का विषय नहीं रहता है या दूसरे के बहकावे में आके गलत सलत सब्जेक्ट में एडमिशन ले लेते हैं, बाद में वो कुछ कर नहीं पाते उसमें। हम लोग उनको चाहते हैं कि प्रॉपर तरीके से जो बच्चे दसवीं बारहवीं पास करें उनको पूरा स्कैन करके उनकी स्क्रीन टेस्ट ले करके उनके करियर काउंसलिंग की व्यवस्था कराई जाए। इससे बहुत अच्छा चीज़ ये होगा, परिणाम दिखेगा कि भाई वो अच्छे अपने नेचर के हिसाब से उनकी पर्सनालिटी के अंदर में जो चीज़ जो एलिमेंट है उसी के अनुरूप अपना करियर में जाएंगे तो उसमें बहुत सक्सेस होने की संभावनाएं बढ़ जाती है। तो ये सब भी हम काम करेंगे। इसके अलावा नगर के हर गली मोहल्ले वार्डों नाले एवं पीसीसी सड़कों का निर्माण व हर घर में शुद्ध पेयजल का निर्माण करना, ये तो मुद्दा सरकार की ओर से इसका तो प्लान चल ही रहा है, इसको शिद्दत से करना है। हम लोग हर लोग करना चाहता है, लेकिन हम लोग चाहते हैं कि इसमें जब काम हो तो इसके भ्रष्ट इसमें होने वाले काम में भ्रष्टाचार पर नियंत्रण हो, इतना घटिया काम ना हो कि इधर नाला बन रहा है और उधर टूटते जा रहा है, इधर सड़क बनते जा रही है उधर उखड़ते जा रहा है। हम चाह रहे हैं कि प्रॉपर तरीके से बने, मटेरियल का अच्छा उपयोग हो और अच्छे मजबूती से बने, काम टरकाऊ नहीं और टिकाऊ हो, इसका ध्यान हम लोग रखना चाहते हैं। इसके अलावा हथुआ नगर के प्रमुख स्थानों, बाजार एवं वार्ड में सीसीटीवी कैमरा लगाकर अपराध को नियंत्रित करना। हम लोग चाह रहे हैं कि हथुआ के प्रमुख चौक चौराहों पर सीसीटीवी कैमरा लगाए। सीसीटीवी कैमरा लगाने की हमारी योजना है, कई शहरों में ऐसे लगे हुए हैं, व्यवस्था बनी हुई है और हम लोग चाह रहे हैं कि जब लग जाएगा तो निश्चित रूप से अपराध होने वाली आपराधिक गतिविधियों में जो बाइक चोरी होती है गोपाल मंदिर के पास से या और भी कई जगहों से, तो उस पर काफ़ी कंट्रोल होगा।
इसके अलावा एक योजना है कि हर सरकारी योजना को घर घर पहुंचाना, प्रधानमंत्री आवास, वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन, सुकन्या समृद्धि आदि। आप देखिए कि हमारे लोग गाँव में जो भ्रमण कर रहे हैं तो कई ऐसी महिलाएं हैं जो रोज आती है, वो कहती है कि भाई हम लोग विधवा हैं, हमारे घर में नहीं है, घर दिखाती है, हमें रोना आ जाता है। उनके पास ना राशन कार्ड है, ना उनके पास विधवा पेंशन है, उनको कौन देगा? ये तो पूर्व के प्रतिनिधियों की जिम्मेदारी बनती थी कि उन्हें दे, लेकिन उन्होंने अपने जिम्मेदारी से विमुख हो गए। वो अधिकारियों से क्या टेकल किए नहीं टेकल किए समझ नहीं आता है। उसमें से कई जनप्रतिनिधि दलाल बन के रह गए, थाने में जा कर के, ब्लॉक में जा कर के, वो फिर इस समय चुनावी मैदान में है, उनको सबक सिखाना है। हम लोग चाह रहे हैं कि ऐसे लोगों को सर्वे करके सबसे पहले इन्हें राशन कार्ड दिया जाए। इसके साथ ही प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ इन्हें सबसे पहले पहुंचाया जाए। लेकिन पूर्व के प्रतिनिधियों ने ऐसा कुछ काम किया है कि जिनको एक ही आदमी को दो दो बार तीन तीन बार आवास योजना का लाभ दिला चुके हैं। उनके नीयत में खोट है, क्योंकि ऐसे लोगों को आवास योजना का लाभ दिलाने से उनको कमीशन ज़्यादा मिलता है और अगला आदमी शिकायत भी नहीं करता है। हमें ऐसा नहीं करना है, हम लोग चाह रहे हैं कि मैक्सिमम लोगों तक ये लाभ पहुँचे। इसके अलावा आप देखिए, हम लोग चाहते हैं कि हथुआ में जो साफ सफाई हो, कूड़ा कचरे का निस्तारण हो, उसको आधुनिक टेक्नोलॉजी का उपयोग करें। टेक्नोलॉजी का उपयोग करने से क्या लाभ होगा? आप सोचेंगे काम जल्दी होगा, इसके साथ ही कचरा के डंपिंग करने की समस्या नहीं होगी। अभी कचरा यत्र तत्र कहीं कहीं जाके डंप कर देते हैं, उसको लेके कई सारे विवाद आते रहे फ्यूचर अब प्रीवियस टाइम पे, पहले के टाइम पे। जो हम चाह रहे कोई समस्या का समाधान ना, समाधान ऐसा निकाला जाए जिससे कचरे का निस्तारण अच्छे से हो सके। आपको एक बात जान के आश्चर्य होगा कि देश में कई ऐसे शहर हैं कि लोग जो है तकनीक का सहारा वहाँ के नगर पालिकाओं ने लिया है और उसका असर ये हुआ है कि लोग जो कचरा निकालते हैं उसके कचरा देने के एवज में भी उनको पैसा मिलता है। हम ये नहीं कह रहे कि हम आपका कचरा बिकवा देंगे, लेकिन हम लोग ऐसे तकनीक, ऐसे सुविधा पे स्टडी करके हम काम कर सकते हैं और देख सकते हैं कि यथासंभव यहाँ पे क्या हो सकता है और बेस्ट से बेस्ट करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा हम लोग का ये है कि क्षेत्र के तालाबों का सौंदर्यीकरण, तालाबों का सौंदर्यीकरण करना चाहते हैं, ओपन जिम बनाना चाहते हैं ताकि लोग जो टहलते हैं उनको जिम करने का भी साधन बन जाए। जैसे आप देखेंगे कुछ जिम बना है, ऐसे जगहों पे एक दो जिम बना है जहाँ की उपयोगिता कोई है ही नहीं, तो उसको ओपन जिम बनाना है ऐसे जगह पे जहाँ पे लोग उसका लाभ ले सकें। इसके साथ ही हमने तीन जगह चिन्हित कर रखा है ताकि हर क्षेत्र का उसमें पहुँच हो सके। एक तो राजा राम का पोखरा आपने देखा होगा मठिया में, उसको हम लोग चाह रहे हैं कि उसका सौंदर्यीकरण करके हम लोग उसको पर्यटक केंद्र बनाएं। उसी के साथ बहुत अच्छा वॉकिंग ट्रैक बनाएं। इसके साथ ही बगल में माधवलाल बाबा का मज़ार है, हम लोग उसको आकर्षण का केंद्र बनाएं। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो हथुआ में एक मेन आकर्षण का केंद्र हथुआ राज की जो धरोहर है वो है, और गोपालगंज में थावे वाली भवानी माता है। इसके अलावा हम लोग चाह रहे हैं कि और विकसित हो। आप लोग में से बहुत कम लोग जानते हो कि बहुत इतनी बड़ी आस्था है माधवलाल बाबा के प्रति कि पूरे देश के, के बिहार के कोने कोने से लोग यहाँ पे आते हैं।
और आप सोचिए कि यहाँ की व्यवस्था अगर दुरुस्त कर दी जाए, सुंदर कर दी जाए, सौंदर्यीकरण कर दिया जाए तो कितनी खूबसूरत नज़ारा होगा यहाँ पर। लोग कहीं भी यहाँ से गुजरेंगे वो यहाँ पे आए बिना नहीं रुकेंगे। आप समझिए इस चीज़ को, जब कोई चीज़ पर्यटक का केंद्र बनता है तो उसे आर्थिक समृद्धि आती है, लोगों की आवाजाही बढ़ती है और वहाँ पे पैसे का फ्लो करता है, इकोनॉमी फ्लो करती है, जिससे ओवरऑल हथुआ का विकास होगा, रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। इसके अलावा हम लोग चाह रहे हैं कि सरकारी विभागों इंक्वायरी में घुसखोरी पर नियंत्रण एवं व्यवसायिक कल्याण के लिए हर संभव प्रयास करना। हम लोग तो पासपोर्ट की इंक्वायरी रोकने के लिए पहले ही बोल चुके हैं कि हम लोग इंक्वायरी में खुद साथ चलेंगे, इस पर बहुत कुछ बोला जा चुका है, इसको छोड़ते हैं। इसके आगे जो व्यवसायिक कल्याण के लिए हर संभव प्रयास करना। हम चाह रहे हैं कि हथुआ में जो व्यवसाय के लोग हैं उनकी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं है। हम खुद ऐसे ही घराने से हैं, हम हथुआ मार्केट के असली दुकानदारों में से हैं जिनके अपने पैतृक पांच पुश्त पहले की दुकानें हैं, जिसे खतियानी दुकान है, और हथुआ के दुकानों में जो समस्याएं हैं उसको हम लोग अच्छे तरह से जान रहे हैं, बाजार की जो समस्याएं अच्छे से जान रहे हैं। हम चाह रहे हैं कि उसको दूर किया जाए। दूर कैसे दिया जाए उसका पूरा खाका तैयार है। किसी व्यवसायिक बंधु को अगर किस तरह का डाउट हो, हमसे बाजार में हम घूमते रहते हैं, पूछ सकता है। आप विश्वास रखिए, हम आपके हथुआ में आपके सम्मान को कमी नहीं रखने देंगे, क्योंकि हम खुद व्यवसायी हैं और आपके हित को हम जानते हैं। आप जान, हम ये जानते हैं कि आप सबसे मेहनती आदमी हैं और आप सबसे सॉफ्ट टारगेट बनते हैं दूसरे असामाजिक तत्वों के लिए। हम आपके अधिकारों के लिए लड़ेंगे, आपके समाज में सम्मान के लिए लड़ेंगे, बाजार में आपको सम्मान के लिए लड़ेंगे, ताकि आप बढ़िया से व्यवसाय करें। हम लोगों ने मंशा बनाई है, कई लोगों से कहा है कि हमारी कोशिश है, कोशिश रहेगी कि पाँच साल में कम से कम ऐसा कुछ क्रिएटिव काम किया जाए कि हथुआ में बीस परसेंट और ग्राहकों की आवाजाही बढ़े। आसपास के गांव के ग्राहक, दुकानदार आप यहाँ से मूव करके मीरगंज चले जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मीरगंज का ये बाज़ार बड़ा बाज़ार है, लेकिन आप सोचिए कि वो दुकानदार आकर के हथुआ में ही शॉपिंग करें, बाज़ार करें, तो कितना अच्छा होगा, कितनी आवाजाही बढ़ेगी, कितना ज़्यादा पैसे का फ्लो होगा हथुआ में, एक आर्थिक उन्नति होगा। तो हम लोग ये चाहते हैं काम करने के लिए स्ट्रीट लाइट, जल जमाव को से राहत और नलियों का जैसा बनाना है कि बेहतर तरीके से हो सके। जो जाम की समस्या लग जाती है बाज़ार में, उसका निस्तारण करना है, उसके लिए हमारे पास बहुत अच्छी योजना है जो हम लोग करके दिखाएंगे, क्योंकि जाम की समस्या से सब लोग जूझ रहे हैं, तो उसको कैसे हो सकता है उसका बहुत ही तत्काल राहत वाली उपाय हमारे पास है जो हम लोग करेंगे। इसके अलावा जो है प्रमुख चौक चौराहे पर हाई मास्क लाइट, गलियों एवं हर वार्ड में स्ट्रीट लाइट की व्यवस्था करना। हम लोग चाह रहे हैं कि हर गली में, हर सड़क पर किनारे एक सार्वजनिक रूप से लाइट लगे। अभी पंचायती राज सर, की सरकारों ने ऐसा व्यवस्था की हुई थी, लेकिन अभी हमको लगता है कि बहुत काम करना बाकी है। बाज़ार में अगर लाइट नहीं रहे तो बड़ी दिक्कत होती है। पहले जनरेटर से लाइट लेके अपना काम चलाते थे, लेकिन अब वो ख़त्म हो रहा है। कई लोगों ने जनरेटर बंद कर दिया, कई बार अचानक लाइट चली जाती है तो उसमें बड़ी दिक्कत होती है। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण समस्या है कि लाइट कई बार आंधी तूफान आता है या कोई बंदर से हिल गया तार, तो उसमें लाइट जब कट जाती है तो उसको दुरुस्त करने के लिए भी मिस्त्री से पैसे लोग लोग मांगते हैं, मतलब लोग लोग को पैसे देने पड़ते हैं, वो सब ख़त्म करवाना है। तो इस तरह से ढेर सारे काम हैं जो हम लोग करना चाहते हैं। हम अपने हथुआ के मतदाता बंधुओं से अपील करना चाहते हैं कि आप जो है इस बार धन बल और बाहुबल के प्रभाव से हथुआ को बचाइए। आप नहीं बचाएंगे तो उसको भुगतना हम ही सबको पड़ेगा, किसी एक पे असर नहीं पड़ेगा। ये धन्ना सेठ धन कुबेर लोग जो बन के घूम रहे हैं, जो पायल बांट रहे हैं, छमछमिया पायल बांट रहे हैं, बाहर से आकर के हथुआ पे राज करना चाहते हैं, इन लोगों के मंसूबे पे पानी फेरना है। क्योंकि हथुआ अगर बर्बाद होगा तो इनके जीवन पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, लेकिन हम आम आदमी के जीवन पे फर्क पड़ेगा, ये बात आप समझिए। आप समझिए कि जो बाहर से आके यहाँ पे उम्मीदवारी कर रहा है, अगर हथुआ में कुछ गड़बड़ होगा तो उसको क्या लेना देना, यहाँ का तो है ही नहीं, कोई इमोशन नहीं जुड़ा हुआ है। और जो आदमी महल में रहता हो, राजा के बगल में बैठता हो, वो कभी गरीबों का हमदर्द नहीं हो सकता है। ये अफवाह फैला रहे हैं कि फलाना आदमी, फलाना कैंडिडेट बहुत पैसे से मजबूत है तो अच्छा काम करेगा, ये बहुत झूठी बात है। अंबानी अदानी कितने अमीर हैं, लेकिन कभी इनका पैसे से पेट भरा? ये तो और पैसे ले लेके, उसमें से कई है कि बैंक से पैसे ले लेके, सरकारी योजनाओं के पैसे ले लेके फिलार हो जा रहे हैं। इनकी नीयत में खोट है। आप समझिए, आम आदमी की वो उतनी डेयरिंग नहीं होती है कि ऐसा कर सके। उसको जहाँ रहना है, जिसका इमोशन जुड़ा है, वहीं से काम करना है। आप जानते होंगे कि जो लोग कैंडिडेट खड़े हैं, आप जरा माने मिलाइए कि बाजार में आते जाते कौन कैंडिडेट पिछले एक महीने में सबसे ज़्यादा आपकी आंखों के सामने से गुजरा है, इसको समझिए। तत्कालिक रूप से लोग जो लुभावने करने के लिए, वोटों को प्रभावित करने के लिए कोई पार्टी दे रहा है, कोई छागल बांट रहा है, कोई पैसे बांट रहा है, कोई शराबबंदी में शराब पिला रहा है, जगह जगह चिन्हित कर रखा है कि वहाँ से शराब ले लो, वहाँ से ले लो। ये सारी चीज़ें सबको पता है, प्रशासन को भी मालूम है, प्रशासन छापा भी मार रही है, लेकिन वो छुपा दे रहे हैं, पैसे खिला रहे हैं लोगों को। तो ये सब चीज़ क्या करेंगे आप, आपको समझने की बात है। ये सब दुहेंगे, सब दुहेंगे, बाद में हमें ही हलाल करेंगे। इससे बचना है, क्योंकि हथुआ बर्बाद होगा तो इन पर कोई असर नहीं आने वाला है। ये बाहरी लोग आकर के एजेंट बने हुए हैं। हम लोग हथुआ के मूलवासी हैं और हथुआ के लिए बेहतर करना चाहते हैं, क्योंकि हमको जीना भी यही है और मरना भी इसी मिट्टी में है। तो हम चाह रहे हैं कि इस मिट्टी के लिए कुछ करें, हम आपके लिए कुछ करें, हम अब हम सबके लिए कुछ करें। इसके लिए हम आपके सामने इस चुनावी मैदान में पूरी दमखम के साथ, पूरी ताकत के साथ खड़े हैं। आप देख रहे होंगे कि हम लोगों ने जो काम किया है उसके बारे में बता रहे हैं, जो काम करे हैं उसके बारे में बता रहे हैं। इनके पास क्या है करने के लिए? कुछ भी नहीं है। ले दे के इन्होंने जो भी अपना उपलब्धि हासिल किया है, वो क्या उपलब्धि हासिल किया है? अपना व्यवसाय बढ़ाया है। व्यवसाय बढ़ा करके आम आदमी को कभी राहत नहीं दिया हुआ है। उस व्यवसाय में अगर दूसरा कंपटीशन, किसी व्यवसाय में दूसरा कंपटीशन पैदा होता है तो आम आदमी को बहुत राहत मिलता है। लेकिन इन लोगों ने क्या किया, कभी दूसरा अपना कंपटीटर खड़ा नहीं होने दिया, जिसके कारण महंगाई महंगे लेवल पे, मनमाने दाम पर ये लोग जो है वसूली करते हैं। तो ऐसे लोग जो पैसे पानी की तरह बहा रहे हैं, आखिर ये पैसा कहाँ से ला रहे हैं? कोई ऐसा तो आदमी नहीं है जो यहाँ से लूट रहा है और यहाँ बांट रहा है, वो तो कल फिर लूटेगा। कोई ऐसा तो आदमी नहीं है कि यहाँ पैसे ले रहा है और यहाँ दे रहा है। क्यों दे रहा है भाई, ये समझने की बात है। आज में कोई किसी को पाँच रुपये नहीं देता, कोई किसी को बेवजह नहीं देता है, और ये आज पैसे बांट रहे हैं किस लिए?
ये लोकतंत्र का गला घोटने के लिए, हथुआ को बर्बाद करने के लिए। आप सोचिए, ऐसे लोगों के मंसूबे पानी फेरिए, क्योंकि अगर ऐसे मौका बार बार नहीं आता है, पाँच साल में हथुआ को बर्बाद करके रख देंगे ऐसे लोग। ये आपको बहुत गंभीरता से सोचने की ज़रूरत है। एक और महत्वपूर्ण बात आपको आखिरी में हम बताना चाहते हैं कि हथुआ में जो है, हम लोग का जो उम्मीदवार है सुनीता साहब, पढ़ी लिखी महिला है और इंडिपेंडेंट लोगों से बातचीत करने में सक्षम है। वो अलग जनसंपर्क कर रही है, हम अलग बात कर रहे हैं और लोगों से संवाद कर रहे हैं। अलग से संभव है बात करना, वो अलग से लोगों से बात कर सकती है, लोगों की समस्याओं को झेल सकती है, लोगों की समस्याओं का समाधान कर सकती है। कोई महिला डायरेक्ट उससे बात कर सकती है, लेकिन ये दूसरे कैंडिडेट हैं, उनसे आप उनके असली कैंडिडेट से बात ही नहीं करेंगे, उनको पता ही नहीं है साइन कहाँ करना है। एक एप्लीकेशन लिखवा के देखिए, एक साइन करवा के उनसे देखिए कैसे ये लोग कर पाते हैं। तो आप लोग को इन लोगों से बचना है। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात इसके साथ हम और बता दें कि ऐसे कुछ लोग ऐसे हैं जो प्रभावशाली लोग हैं। जब हमने मुद्दा उठाया कि हथुआ को धनबल और बाहुबल से बचाना है, तो ऐसे लोगों को इन लोगों ने येन केन प्रकार जोड़ लिया है और जोड़ करके इस चुनाव को प्रभावित करने की कोशिश कर रहे हैं। मित्रों, बंधुओं और भाइयों, बहनों, हमारे चाचा लोग, बाबा लोग, सब लोग से हाथ जोड़ के प्रार्थना है कि आप इसको सोचिए, हथुआ का भविष्य आपके एक उंगली के दबने वाले बटन पर निर्भर है कि कैसे गलत लोग चुनाव जीत जाएंगे तो क्या करेंगे। वो कुछ नहीं करेंगे क्योंकि उनकी नीयत में खोट है। हमारी बात, हमारी जुबान जो बोल रही है वही हमारा करेक्टर है और हम लोग जो करना चाहते हैं वो पूरा पानी की तरह साफ है, नीयत साफ है। कभी भी जांच लीजिए, परख लीजिए और हर समाज के हम संतुलित नज़रिए से काम करना चाहते हैं। इसके लिए आप लोगों का वोट देना है, आशीर्वाद देना है और इसके लिए हमारा चुनाव चिन्ह जो है मारुति वैन है, स्कूल वैन है, चार पहिया गाड़ी भी है और ईवीएम में सबसे नीचे में है, जिसको आपको समझने की ज़रूरत है। ये देख लीजिए और इसमें आप सबसे नीचे वाले पे बटन दबाइए, ये हम लोग का है। सुनीता शाह जी ये एम कॉम की हुई है और ये जो है ये मारुति वैन है और ईवीएम का जो इसका नमूना है इसमें सबसे आखिरी में है। ये सफर सबसे आखिरी में होने का मतलब ये आम आदमी की निशानी है, हाशिए के लोग हैं, तो ये ईश्वरीय संयोग है, इसी को सबसे ऊपर ले जाना है, यही विकास है। तो ज़मीन पे जो लोग हैं उसको ऊपर ले जाना है। मास्टर साहब ने स्कूल में बताया भी है, धारा को उठाओ गगन को झुकाओ। हमें पूरा भरोसा है कि आने वाले नौ तारीख को आप मतदान जरूर करेंगे और अध्यक्ष, मुख्य पार्षद, चेयरमैन तीनों एक ही है, उसमें उसके मशीन में आप जो है सबसे नीचे तेरहवें क्रमांक पर हमारा उम्मीदवार का चित्र लगा होगा, चुनाव चिन्ह होगा मारुति वैन, उसके आगे नीला बटन दबाना है। पार्षद तीन मशीन होंगी, पार्षद के लिए अलग है, उपाध्यक्ष के लिए अलग है और अध्यक्ष के लिए अलग है। तो आपको अध्यक्ष वाले के लिए बाकी में क्या देंगे आपका निर्णय है और इसमें हमारा आग्रह है कि अध्यक्ष पद के लिए आप नीला बटन दबाना है मारुति वैन के सामने आखिरी में सबसे नीचे। और हमें पूरा ही उम्मीद है, पूरा भरोसा है हम कि आप हमारी शिक्षा का ज़रूर ध्यान रखेंगे, इसलिए कि अगर इस चुनाव में शिक्षा योग्यता परास्त हो गई तो आने वाले समय में कोई शिद्दत से जल्दी खड़ा नहीं होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय जय बिहार।